मैं जाऊंगा। आज के इस वीडियो में हम इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीखेंगे। दोस्तों, जिस भी हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ गा, गी, गे रहे, जैसे इस सेंटेंस में मैं जाऊंगा, ये फ्यूचर टेंस का सेंटेंस होता है और ये futureindefinitetense का सेंटेंस है या सिंपल फ्यूचर टेंस है। तो दोस्तों, ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम है, पहले सब्जेक्ट लिखना है। तो इसमें सब्जेक्ट है मैं, तो मैं को इंग्लिश में आई कहते हैं, तो पहले लिखेंगे आई। इसके बाद हमें हेल्पिंग वर्ब लिखना है शैल या विल। लेकिन हमें ये कैसे पता चलेगा कि हम यहाँ पे शैल लिखें कि विल लिखें? तो दोस्तों, इसका नियम ये है कि जब सब्जेक्ट मैं हो, यानी कि मैं की इंग्लिश आई हो, तो आई के साथ हमेशा शैल लगता है, आई और वी के साथ हमेशा शैल लगता है, बाकी सभी सब्जेक्ट के साथ विल लगता है। तो यहाँ पे शैल रहेगा। उसके बाद वर्ब लिखेंगे, इसमें वर्ब है जाऊँगा यानी जाना, जाना को इंग्लिश में गो कहते हैं, तो शैल के बाद गो लिखेंगे, यानी ये सेंटेंस हो जाएगा आई शैल गो, मैं जाऊंगा, आई शैल गो।